ता पिर एक बाव फिरसे आप सभी का स्वागत है जितने भी दोस्त है आप जोड़ रहे हैं दोस्तों सीट इस बहुत ही बहतरीन सी कक्षा में आप सभी लोगों का स्वागत है दोस्तो इस बार आप सभी ने देखा कि EBS का जो question paper है वो किस तरीके से थोड़ा difficult आया लेकिन आप लोगों को मुझे बताते हुए बिल्कुल भी इस बात की हिचक नहीं है कि जो गलती मेरे से पिछली बार हुई थी कि मैंने आप लोगों को पढ़ाए नहीं था वो गलती में इस बार नहीं करने जा रहा हूँ आप लोगों को पूरा जब तक paper नहीं होगा दोस्तो अंतिम दिन तक आप लोगों को बहतर ढंक से पढ़ाने का काम करूँगा सभी चातर दिसंबर की तयारी करना है यहां पर सीटेट की और सभी लोगों को मैं बताना चाहता हूँ कि अगर आप लोगों को पूरा paper पास करना है EBS में 30 में से 30 score करना है जो कि मेरे बहुत सारे चातरों ने समय समय पर किया है तो जो मेरा पढ़ाने का तरीका NCIT से फिर questions देना फिर आपको अलग से notes देना वो सारी help मैं करने को तयारू बस आप लोग को रोजाना तो पहरे डेड़ बजे मेरे साथ जुड़ना है बिना किसी देरी के दोस्तों ठीक है आप लोगोंने ले लिये होंगे सीटेट बाइ लोकिस से टेलेगराम चैनल से नहीं लिये हैं तो आपकी गलती है ले लेने चाहिए थी अब तक आप लोगों को CDP notes दे दिये हैं मैंने सारे के सारे और पूरा का पूरा 30 number के जो questions मैंने देखें काफी सारे चाहतरों के तो सीटेट में भी marks कम रहें यार अब तो marks न ली होने चाहिए जब मैं knots दे रहा हूँ उसमें पूरा नॉट कर नारी है चाहतरों के तो कही ना कहीं गलती तो हमानों कि खेल लेवल पर तयारी नहीं की दोस्तों ठीक है चलिए सर हमने आपकी क्लास से ही प्री का जो सीटेट वो कौलिफाई किया है बहुत बधने बाद चलिए पहला कोशन आपके सामने देखो थोड़े डिफिकल्ट कोशन्स अब करने पड़ेंगे अब वो वाला दौर खतम जब आसान आसान कोशन्स करके निकल जाते थी ठीक है अब थोड़े से डिफिकल्ट कोशन्स छात्रों करने पड़ेंगे दोस्तों क्योंकि हर एक डिफिकल्ट कोशन्स ही आप लोगों को आपकी काम्याभी की ओर धकेलने का काम करेगा ठीक है जी चल पूछेगा कि 15 की बताओ 20 की बताओ है ना यान की वाई सेंटीमीटर की आप लोगों को वाई वैल्यू पूछेगा ठीक है का पूछेगा यहां पर एक वाई देखे रखा होगा तो आपको कुछ सब्सक्राइब करना पड़ेगा किस से हजार से डिवाईड और करना पड़ेगा दोस्तों ठीक है याद रखेगा ठीक है तो हजार से जब डिवाईड करोगे तो 1.65 km आ गया ठीक है 1.65 km इसका सही जवाब आ गया इस तरीके से जो डिफिकल्ट वाले कोशन से दोस्तों उनको इस बार निपताना है खतम करके आना है अगर समझ में आया तो यसर लिखो और नहीं आया तो दुबारह से समझाऊंगा प्लीज एक बार लिख दीजिए सर मेर सीटेट मतलब लोकिस सर मेर से जो हो पाएगा जितना हो पाएगा अपने चात्रों के लिए मैं मदद करूंगा दोस्तों बस आप लोग को डेली सेशन में आना है कुश्चन अगला देखो माउंट एवरेस्ट इस पार्ट ऑफ माउंट एवरेस्ट किसका हिस्सा है भारत का पूछा गया है और मैंने भी अलग-अलग सेशन में इसे कवर करने की कोशिश पूरी-पूरी की है तो माउंट एवरेस्ट जो है देट इस पार्ट ऑफ आर इंडिया नहीं लगता है कि हाँ चलो इंडियन्स चड़े हैं NCRT किताब में दे रखा है नहीं दोस्तों इस पार और इन्सेयली टीचर्स कला है है ना मेरा रेफ्रेंस रहे एंस आठीवाला व् ув लोगों से चुठ हो मेरे साथ कमें स्क्षिण में यह सर्ले आरं मेरे साथ एंस η इारी पांग हो कहाता और यह में से पाया जाता है या從 पहला कोशन चाहा से एक और कोशन जो बनता है माउंट आवरेस से रिलेटेड कि भीया माउंट आवरेस पर माउंट टिरिंग करने के लिए लो ग जाते हैं और वहाँ पर कोश्चिन बनता है कि नहरू इंटरनेशनल माउंटलिंग जो सेंटर है वो कहाँ पर है याद रखेगा वो उत्तरकाशी में है इस तरीके के कोश्चन्स हम लोग को धेर सारे एंसियाटी से देखने को मिलते हैं एक तीन महीने मेरे को देदो अपने अक्तूबर विए और यहाँ के पुरानी स्टूडेंट हैं और ना जाने कितने चात्रों के मेरे पेपर पास हुए लोग मुझे बहुत दिनों से पढ़ते हैं मेरे से आज से नहीं पढ़ रहे हैं विके सुगंदा को पूछो काफी लंबे समय से उन्होंने मेरे से तैयारी की थी काफी जिनका इंटरनेशनल भेटलिफ्टर कौन है। जिनका इंटरनेशनल फेम है वो कौन है। वो सुनिता विलियम्स है, वो बचहिंदरी पाल हैं, वो सूर्य मनी है, या फिर वो करनम लिश्वरी है। आंसर करिए ठीक है बहुत बढ़िया जिनका नहीं हुआ है घवराय नहीं मैथ बनाना सीखें एवेस तो सही हो गया लोके सर से ठीक है कोई दिक्कत नहीं यार मनीश मैं वही कहा रहा हूं एवेस अरे मैथ के लिए भी तुम्हें जाना क्यों वालग हिमानसु सर पढ़ातो र टीचर अपने सब्जेक्ट में बैस्ट है जिस सब्जेक्ट में कम नम्बर आए उसी को पूरे टाइम देखना आपको ठीक है चलिए करेक्ट आंसर क्या है करनम मलेश्वरी करनम मलेश्वरी के बारे में कुछ जरूरी कोशन जो NCIT से बन सकते हैं स्टेटमेंट वाले कोशन जो बन सकते हैं कैसे कोशन देखो सबसे पहले कि यह करनम मलेश्वरी है कहां की करनम मलेश्वरी आंदरप्रदेश से बिलॉंग रखती हैं सही आंसर है ठीक है आंदरप्रदेश से बिलॉंग रखने वाली यह महीला ठीक है इन्होंने हमारे देश का नाम रोशन किया सीज देखो ऐसे निकालते information एक बात और सुनिएगा कितना वजन उठा सकती हैं वह option में क्या देखे रखेगा 150, 106, 170 answer क्या है 130 है ना वह 130 kg तक का वजन उठा सकती है करनम मलेश्वरी ने कितने medal जीते हैं वह option देखा 35, 39, 40 कितने medal जीते हैं 39 मेडल जीते हैं करनम मलेश्वरी के बारे में एक और बात कि यह कितने साल की थी जब से इन्होंने प्रेक्टिस चुरू करी 20 साल की 15 साल की थी जब इन्होंने अपनी प्रेक्टिस टार्ट की थी तो इस तरीकी यह धेर सारे question करनम बन सकते हैं याद रखेगा बन सकते हैं दोस्तों ठीक है धेर सारे ऐसे questions बन सकते हैं बट तुम्हें प्रण लेना होगा कि हा सर में daily class में आऊँगा daily class में आऊगे तो 130 PM लॉक कर दो अपने कलेंडर का अपने life का कलेंडर बनाओ और इस कलेंडर में लॉक करके रख दो दो कोई दिक्कत नहीं है अगला इन में से कौन सा विकल्प जड़ो का है जड़ो कौन सी हैं बताओ तो पहले मैं content मजबूत करा हूँ है दोस्तों करीब 10-12 classes content की करा हूँ आप लोग को उसके बाद 2 classes पेड़ा गोजी की फिर 10-12 content फिर 2 class पेड़ा गोजी फिर 10-12 content फिर 2 class पे कोई नहीं रोक सकता कोशन देखो इन में से कौन सा विकल्प जड़ो का समूँ है जड़ कौन सी भीया carrot beetroot redis गाजर चुकुंदर मूली कौन सी हमारी जड़े हैं यह हमारी जड़े ही तो है गाजर चुकुंदर मूली हमारी जड़े है इस आर देग्जामपल्स आफ रूट इस रूट से किसका उधारा ने रूट सका जड़ो का उधारा ने मेरे प्यारे मित्रों अच्छाए डेजर्ट के बारे में कोशन बहुत आता है अब नाम देखो तो लगेगा ऐसा तो कि सिने डेजर्ट का इप्पेड़ होगा लेकिन निकलता नहीं है जो हम ढूड़ने न को धूनने चलोगे option में तो अगर desert पे चले गए तो भी आप रस्ता ही गलत निकले धूनने को वफा ठीक है आबुधाभी में नहीं है यह आस्टेलिया में है याद रखेगा बहुत सारे लोग ए आंसर कर रहे हैं ए नहीं है डी नहीं है डी भी आंसर कर रहे हैं बहुत सारे देता हूं यहाँ पर देखो डिड यू नो एंस याटी किताब है क्या कहता है डेजर्ट ओके जट्री डेट इस फांड इन ऑस्टेलिया जो कि ऑस्टेलिया में पाय जाता है इसके बारे में कुछ जरूरी फैक्ट जान लीजिए ध्यान से सुनिएगा ठीक ध्यान से देख दुबारा सुनिएगा बहुत जरूरी फैक्ट है ठीक है अवरीवन प्लीज धान से सुनो पलामु यह कितना इंदर जा रहा है यह मान के चलो एक पेड है डेजर्टोक का ऐसे तीस पेड नीचे अगर मैं रखूं कितने पेड तीस पेड नीचे रखूं इतनी गहरी इसकी देजर्टोक की और वहाँ जाके रहते हैं जहाँ पानी मिलता है धर्ती में ठीक है इसलिए ये धेर सारा पानी भी लाता है और स्टोर कर लेता है कहाँ पर अपने तने में स्टोर कर लेता है ये जो तना है ना इसका तने में स्टोर कर लेता है और लोग क्या करते हैं दोस्तों इसमें पाइप डालके बकाइदा इसमें से पानी निकाल सकते हैं ये इतना पानी लेकर आता है धरती से desertic, सबको समझ माया, सबको समझ माया, एक बार comment section में लिखिए yes sir, comment section में लिखिए yes sir, ठीक है, और like भी है, 0 का है दिखाई दे रहे हैं मिरको, शायद कुछ न कुछ इशू आ रहा है, white का, ठीक है, like अभी भी 0 दिखाई दे रहे, एक बार अगला question देख कित में से किस राजय में धाड़ी समुद्र तट स्थित है, जहां महात्मा गांधी ने स्वतंत्रता से पहले अपना प्रसिद्ध मार्च किया था, बताओ, कहां पर यहां पर किया दाणि यातरा कहां से शुरू हुए थी पोर बंदर कहां, गुजरात, कहां पर है, गुजरात में, औप्षन 4 हो जाएगा, डावट नहीं, किसी को को यह डावट नहीं है, तक डाउट कहां से क्रेट होगा वो भी मैं बता देता हूं ध्यान से देखो डाउट स्टार्ट होता है दोस्तों कि यह चैप्टर जो है वो किसके बारे में है यह चैप्टर पानी के बारे में दोस्तों समुद्र के बारे में दिया गया है लेकिन इसी मैंने बहुत गजब का वह भी मैं दिखाऊंगा आप लोग को ठीक है NCRT में लेकिन दाइडी मार्च के बारे में थोड़ा सा देखो क्या लिखा हुआ है इस इंसीडेंट टुक प्लेस इन नाइंटीन थर्टी यह जो इंसीडेंट है वो 1930 में हुआ इंडिया बिकम इंडिपेंडेंट जब भारत आजाद बना था उससे पहले हुआ था याद रखेगा ठीक है मतलब अंग्रेज कहते थे कि भाईया तुम लोग जो इंडियन्स हैं ठीक है हिंदू मुसल्मान कोई भी ठीक है तुम जो इंडियन्स हो तुम लोगों कोई अलाव निए कि तुम लोग नमक बना सको समुद्र के पानी से महात्मा गांधी जी ने का भईया ओ सुनों अंग्रेज ओ ये प्रिकर्ति है नेचर है तुम्हारे बाप ने नी बनाया है समुद्रों के अंदर नमक नेचर ने बनाया है और नेचर पर हर इंसान का हक है और इसी को लेकर दांडी मार्च हुआ पूरी भीड लग गई लाग अंग्रेज तो ठकलिया और कहा कि बना सकते हो आप अपना नमक बना सकते हो तब थीक है आगे बढ़ते हैं तो दांडी मार्च के बाद आगे इसी में जो फैक्ट दिया गया है वो डैड सी का दिया गया है दोस्तों पता है वेट सी समझो इस बात को समुद्र है क्या समुद्रों के अंदर जर्नली मान के चलो जैसा मुंबई की किनारे पे गए बीच पे चले गए और आप नो हम तुखीच मेरी फोटो तुखीच मेरी फोटो पिया है ना आपने सुझा थोड़ा सा समुद्र में घूमकर आ जाता हूं या आ जाती हूं और थोड़ा सा गए तो पाऊओगे की पैरों में नमक लग जग जग जया है थोड़ा-थोड़ा सा है ना अगर एक डुब की मार लिया थो पूरा मुँ कड़वा कड़वा हो गया है पाऊगे समुद्र के अंदर ऐसा ही रहता है क्यों क्योंकि हर एक समुद्र के अंदर कितना परसेंट- 3.5% क पहली बात वहां डुब की मारना ही बड़ा डिफिकल्ट है, there is a reason, because क्योंकि वो समुदर के अंदर पानी में नमक बहुत जादा है, और कितना नमक जादा है, 300 ग्राम याद रखेगा, कितना 300 ग्राम, मतलब लगभग 34% याद रखेगा, ठीक है, नमक है, लगभग 35% नमक है दोस्तों, कहां 53.5% 10 गुना जादा नमक है डेड़ सी के अंदर, इसलिए सी डेड़ सी में, कोई भी इंसान, क्या कर सकता है, तेयर सकता है, कोई भी इंसान तेयर सकता है, समझ गए, यस सरलोग लिए वर फटा-फट से कमेन्ट सक्षिन पर ठीक है, आप टेली ग्राम पर ह सब हां आकास टेलेग्राम पर हैं सब बताओ क्या करना है दोस्ति करवा दो तुम्हारी आकाश दोस्ति करवा दो बताओ किस से दोस्ति करोगे यूनिक गर्ल से दोस्ति करोगे आपस में किस से दोस्ती करवानी बताओ, आकाश बताओ, दोस्ती करवा देता हूं, है ना, अगला कोशन देखो तुम्हारा, बढ़ाई में ध्यानने दोस्ती कर लो, अभी तक की जिन्दीगी खराब कर चुके हैं, इसी वाटसेप के चक्कर में, फेस्बुक के चक्कर में, खराब किया है अब तक तो जिन्दगी खराब कर चुके हैं अब और कर लो खराब क्या दिक्कत है ठीक है चलिए अगला कोशन देखो कपकपी के साथ तेज बुखार जिसका इलाज सुनकोना पेड़ की छाल के साथ किया जा सकता है वो कौन सा है बताओ टाइफाइड है मलेरिया है चिकन गुनिया है डेंगी है बताओ कपकपी के साथ तेज बुखार जिसका इलाज हम कर सकते हैं सुनकोना पेड़ की छाल के साथ वो कौन सा बुखार है वो टाइफाइड है मलेरिया है चिकन गुनिया है डेंगी है दोस्तों बहुत बड़िया श है वो बुखार है मलेरिया का गाना है ना लवे एडिया हुआ ना मलेरिया की बारे में थोड़ी सी चीज जानेगा किताब में भी दी गई है एंसेटी किताब में दी गई है जुरूरी है दोस्तों याद रखेगा दोस्तों मेलेरिया के लिए बिमारी का इलाज में जो दवाई सुझाई गई है उसका नाम है सिंकोना क्या गई है दोस्तों दवाई का नाम एक दवाई इन बताओ उस दवाई का नाम क्या है सिंकोना पेड़ की छाल से मिलती है क्लूरो क्विनेन उस दवाई का नाम है क्या है दोस्तों क्लूरो क्विनेन उस दवाई का नाम है याद रखेगा कुनेन करके बोलते हैं दोस्तों इस दवाई को ठीक है पेशेंट को दी जाती है और ठीक हो जात याद रखेगा सी रखेगा टो फिर घुछ यह संच्ण यूनिक टेलेग्राम पर हो अच्छा तो इंस्टाग्राम पर हो अच्छा कहीं नहीं हो अच्छा बस सरके सेशन यह अरे तुम तो पढ़ने वाली लेडिके तो मूर खराब नहीं करना अपना भहिया पढ़ लो भाई भावी से पूछ लीजिए अरे गजब अगला कोशन अथ तो परिवार भी आ गया है मेरी एक क्लास हुई नहीं आज तुम लोगों ने भाई भावी भी ढूंड लिए पढ़ो चेराओ डांस कहा की निर्ते सैली है जहारखंड के लोगों की मिजोरम के लोगों की मनीपुर के लोगों की मेघाले के लोगों की कुछ डांस याद करा देता हूँ एक बार कमेंट सेक्शन में यह सर लिखेंगे सभी लोग जिनको भी डांस याद रखने हैं वो कमेंट सेक्शन में एसस्टी कब होगा एसस्टी के लिए हमारे अनुपम्द सर और राज राना सर पढ़ाएंगे आप लोगों को जल्द होगा वो तीन बजे और चार बजे का सेशन होता है तीन बजे भी होगी चार बजे भी होगा एसस्टी ठीक है टेंशन मतलो पर हो आप ध्यान से कोशन देखो चेराओ कहां क कुची पूडी डांस कौन सा डांस कुची पूडी डांस कहां पर पाया जाता है देखो कुची पूडी कहां पर किया जाता है कोई कच्ची पूडी खा रहा है आंखों से अंधा मतलब आंदर प्रदेश कौन सा मतलब आंदर प्रदेश तो कुची पूडी कहां किया जाता ह आंद्र प्रदेश में किया जाता है को तभी तो KCVD खाएगा है बहुत बढ़िया दोस्ते गाना है मेरे साथ याद करो धञे कली क्थकली इनल से लिए कटन नीजी केडिल चली कर घरा क्थकली कशली यानिए की कखकली डांच केरल में ईच्या कफककली अब कतक कली केरल चली वहीं केरल में रुख जाओ और केरल में दो डान्स और याद कर लो महनी अटम और क्रिशन अटम याद रखेगा महनी अटम और क्रिशन अटम ये भी केरल के ही डान्स है तो केरल के कितने डांस हुए, तीन डांस हुए, कौन-कौन से, कथक कली, महनिय अटम और क्रिशन अटम ये केरल के डांस है, भारत तुम मिलो, भारत तुम मिलो, एक मेरे साथ बोलो सबी लोग, भारत तुम मिलो, ठीक है, तुम मिलो, तुम मिलो, भारत तुम मिलो, भारत ना याद हो गया बाखे गे डांस में धीरे धीरे करते रहेंगे बीच बीच में अगला कोईशन टमिल नाडू के पढौशी राजय कौन से हैं कि इसके कि इतने चातरों को मैप आता है उनको कसम है नहीं आता उनको याद करना चाहिए कितने को आता है मैप बहुत बड़िया याद्थ के परऊसी राज़े कौन से प्ढ़ोसी राजे पूछरा है देखो देहां से याद्थ का डान्स भरत नाट्यम ऐसे याद रखा करो बीच बीच में है न सबसे नीचे इतना तो समझ में आ रहा है कि तमिलाडू साउथ में होगा यूपी के बगल में तो है ने उत्तर प्रदेश वाले एक बार अपने सब्स कंण सिटी से जुड़े होएं तो यह जो तमिल नाडू है भारत तुम मिलो तमिल नाडू के बगल में दो कदम से यहाँ पर इसके अंधपरदेश, केरल, करनाटक यह तीन राज्जें हैं जो तमिल नाडु के पड़ोसी राज्य हैं वैसी कल को वह आंधपरदेश कि पूछे तो आन्धपरदेश के चेल पनाडु पड़ोसी के बाद मैप दूंगा मैं क्लास खतम होने के तुरंत बाद आप लोग को ठीक है याद रखेगा ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं सर आपकी क्लास कैसे करें रोजाना दुपहरे डेड़ बेजे जुड़ो और क्लास करो कुशन अगला कौन सा पक्षी ऐसा जो अपनी गर्दन को जटके के साथ आगे पीछे करता है अपनी गर्दन को जटके के साथ आगे पीछे करता है बताओ वो कौन सा पक्षी है वो उल्लू है वो कोवा है वो बसंद गौरी है या वो मैना है दोस्तों बताओ जटके के साथ गर्दन को आगे पीछे करने वाला कौन सा पक्षी है चलिए, सही answer is yes, मैना, गर्दन को जटके के साथ आगे पीछे करने वाला पक्षी मैना है, याद रखेगा, मैना वो बक्षी है, जो जटके के साथ आगे पीछे करता अपनी गर्दन को, ठीक है, ज़ो ज़ो होते हैं, उनकी आखे आगे होती हैं, उनकी पुतलियां फिक्स होत से वो अपनी गर्दन को आगे पीछे करते हैं, हम लोग अपने आखों के पुतलियों को आगे पीछे करना जानते हैं, ना, ठीक है, तो पक्षी भी अपनी गर्दन को आगे पीछे करना जानते हैं, याद रखेगा, लेकिन उन्लू के पास इस सुईधा नहीं है, गर्दन क कुझकि एधर साइड में नहीं होती उल्लू के आखे आगे होती इस तरीगे से कि है लुख के आगे होती है तो इसलिए वह अपनी गर्दन को Uh 307 डिगरी खुमा लेता है याद रखेगा जोस इन्वलिक्त में से कौनसा अच्छा खाना पकाने की कार्या कुकि हमारे देश में भारों में महिलाएं खाना बनाती हैं कokie हमारे देश में जा धता घरों में नियाता कि पुरुष सिर्फ पागल बनाते हैं ठीक है चलिए सब्लब रहे हो ईनमे से कौनन से फ्हाना पकानीं की काऱ्यप पिरिनाले है सब्यूं को काटना फिर ताजह जल में ध्हुना अलाँ पकाने तो सब्यूं को практи द्जाना फिर उन्हें अच्छे तरीके से अगे बढ़ते हैं अगला कोशन इन में से कौन सा चंदरमाकी सबसे जो सतह है चंदरमाकी अब देखो इस तरीके के बड़े-बड़े कोशन आपके पेपर में फसते हैं और जब ऐसे कोशन्स आते हैं तो हमारे छातर घबराते हैं हमारे छातर भाग लेते हैं दोड लेते हैं लेकिन ऐसे कुशन्स को सोल्व नहीं करते हैं मेरे प्यारे मित्रों जब आप ऐसे कुशन्स को सोल्व नहीं करोगे तो कोई और नहीं आएगा आपके लिए इन कुशन्स को सोल्व करने के लिए ठीक है आपको ही अपने कुशन्स स हवा हाव मिहा ग्रैविटी नहीं है ग्रैविटी है on消ओ हमंद तुम करेक्ट अंसिर नो वाटर डीप क्रेटर हाई मौंटएंज अब देखो चंद्रयान तीन अभी गया था था ठीक हूं मेडम जी का आपको चाहिए लोन किसी को मेरे पूरे दिन कॉल आते मैं नम्बर दे दिया करूँगा आप लोग Megan चाहिए तो मैं आप लोगों का नंबर दे सकता हूं ठीक है नो दो तीन कॉल आते हैं मेरे पास सबसे ज़्यादा है एक तुस हेलो सर लोग लेलो चंदर्यान तीन ने तो वोटर की खुझ कर दिये चंदर्मा पर तो टी जब तक नहीं बदल लेती तब थांस नहीं चेंज कर लेती है तब तक हम नहीं चेंज करने वाले आंसौर हम जिद्धी है टिक है आगे बढ़ते हैं दिहां से देखके चलो समुद्र का ये स्वारी समुद्र नी चंद्रमा देखो गड़े देखे रहे हूंगा आप लोग और ये गहरे-गहरे गड़ें बहुत गहरे-गहरे-गड़ें इतने गहरे-गहरे-गड़ें कि मलब और चार-चार-पांच-बांच हाति यों डूब जाए इनों गड़ों में आगे बढ़ते हैं आगे एंसी आइटी का सबसे फैवरेट कोशन है बगला भैस पर क्यों बैठता है ध्यान से सनो बगला मनुरेंजन के लिए बैठ रहा है क्या राहां से भैस को उपर देखके 3D अगराफिक्स था आप बन भैस को दराना चाता हैव हैरा भैस तो यहाँ घोम ओड़ा दर आतो कैसे दोनों बताओ इनसे ज़्यादा तो आपको पता है मेरे भाई रेश्यू उत्तम भाई ओके बहुत बढ़िया वैल डन ठीक है चलो अब पढ़ लो तुब या सीधी बात है कि यह सहे जीवी संबंद चल रहा है कौंसा संबंद चल सबको पता होगा किस-किस के घर में कभी भैस रही है सर मेरी सर आपकी क्लास मेरा पहला दिन है मन लग रहा है थ्यान से भैस की कमर पर छोटे चोटे कीडे होते हैं और लएष का और गुण होते हैं वहीं बगुला भोजन के लिए तलास में होता है इधर चला मैं इधर चला थोड़ी देर में भैस पर बैठ लो है ना अब भैस को कमर पर मसाज चल दे बढ़िया सकुआ है यह वाले यह वाला को यहाँ पर यह ज़्यादा खून पी रहां यह वाला खा जबिया देखो छोटे-छोटे पक्षी भी जोइन कर लेते हैं कि अरे भाई यह भैस तुम तो बहुत दयालू हो हमें भी थो थोड़ा बहुत भोजन यही रहता है दोस्तों अगला कुशन वरली एक पारंपरी कला है वरली स्थान है किस राजय में अच्छा उन छोटे-छोटे कीडो क्या बोलते हैं आठ गोर्भा बोलते हैं उनको मनीश हमारे हाप पर आई थिंक उन्हें चीचीडी बोलते हैं ठीक है सर वट्सेप नंबर है आपका बिलकुल है ठीक है देता नहीं लेकिन फिर भी अगर आप लोग को चाहिए तो दे देता हूं ठीक है थोड़ा स्टाइल तो काटूंगा थोड़ा सा तो लिख लो वाटसेप नंबर मेरा 80766 23513 तुम लोग कहोगे तो गुरुप में भी आड कर दूँगा तुम लोग को वाटसेप के में ठीक है यह मेरा वाटसेप नंबर है अस्GO 2021 276igos 2353 आज मेरे को हई सर कि भेज देना ठीक है यह मत कर देना हाय मत कर देना ह्यो जो वाला है शबी और और राज़िया चुछनितार का है गतव यह मद्य कर पूछा पहारा ड सौनिय महारा स्वुष कर और पूछ अगर फुन श्रकत पी पाठपच्टान बेट वेस्ट बेंगॉल ओडिशा ठीक है तो याद रखेगे यही चित्रकला आई जो आप से पूची जाएंगे दोबारा रिपीट कर दूँ दोबारा सुन लो वरली महाराष्ट्र मदूबनी बिहार पिथोरा कुजरात और राजिस्थान और आप लोगों से पूची जाए अगर पठ चित्रकला तो उडिशा और वेस्ट बेंगॉल यहीं से कुशन फसता है हर बार क्याद रखेगा ठीक है हमको बहुत दिन से आपका नंबर है मनीश ठीक है बहुत बढ़िया बात है भाई नंबर है तो थेंक्यू सो मच पढ़ाई पे ध्यान लगाते हैं अगला कुशन का सोल करते हैं तमिलाडू के पढ़ाउसी राजय कौन से दोबारा आ गया गलती से कुशन ठीक है लेकिन आंसर कर दीजिए ठीक है प्लीज आंसर कर दीजिए कोई भी यह नहीं कहेगा मैं आपको sms की हूँ ठीक है कोई बात नहीं आपने sms कर दिया है वेलन गुड कुशन कांसर नहीं के पढ़ाउसी राजばい कौन से मेरे लाड़ले मित्रों तो तमिलाडू के पढ़ाउसी राज केल आ करनाटांगा वह थे हैं इनमें इसे कॉन सा एसी जीव है जिसके सुनने की शंता बहुत तेज है। और वह इतनी तेज है कि वह अगर पत्ति की सरसलाट भी हो रही हो गी कहीं पर उसको भी पहचान लेगा। वो गिद्धों के अंदर है वो रेशम कीटों के अंदर है वो कुतों के अंदर है वो बाग के अंदर है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया शबाश सर क्लास कितने बज़े से स्टार्ट होती है कक्षा रोजाना दुपहरे डेड़ बज़े से सुरू होती है दुपहर का समय लेता हूं मैं ठीक है किसी को भी किसी की नीद तोड़ देता हूं ठीक है चलिए सर प्रीवियस एर पेप से हैं गिद्ध वल्चर होता है गिद्ध मरी हुई चीजों को खाना पसंद करता है इसलिए इनको भूला जाता है इनको बोलते हैं या फिर एक और नाम या नाम भूलाओं गिद्ध को बताऊंगा ठीक है बुद्धी बुद्धी कहां गया नाम ठीलो कोई बाद गाना याद रखो सिल्क वां के लिए तु धरती पेचाहे जहां भी रहेगी पूरा करो गाने को तुझे तेरी खुश्बू से पहचाने लोंगा क्या हूं क्योंकि रेशम कीट मेले रेशम कीट अपनी मादा रेशम की को कई किलोमीटर दूर से उसकी खुश्बू से पहचान लेता है यहाद रखेगा तर बहुत अच्छा टीच करते हैं धन्यवाद धन्यवाद दोस्तों धन्यवाद अगला कोशन देखो यहाँ पर आप बाग देख पारें मेरे ठीक पीछे भाई साब खा मत जाना थोड़ा सा सब्सथ देख रहें न आप लोग इनके चित्ती चित्ती जो कलर देखते हैं आप लोग याद रखें कि जलवाईू ने निनको इस तरीके का बनाया है नंचर नीको honor बनाया है कि लोग पेड की civilGenma ch closes भी सकें याद रखेंगे यह जो color होता है इनका यह जलवायू के कारण भी होता है और दूसरा over a period of evolution जो हुआ है इनका evolution नहीं evolution जो है वह हुआ उसकी वज़े से ऐसे चितिदार color होते हैं दोस्तों इनकी जो मूचे हैं यहाँ पर आपको छुटी-छुटी मूचे देख रही होंगी यह भी इने direction बताने का काम करती हैं बहुत तेज direction और बाग जो है वह याद रखेगा वह हमें 6 गुना दूरी से देख लेता है अंधेरे में 6 गुना दूरी से अधिक देख लेता है तो अगर आप छुप भी रहो नहीं सोचके कि अब बाग को नहीं दिख रहा हूंगा दिख रहूंगी बाग देख रहा है दूर से चुपो चुपो अभी बताता हूं तुम लोगों को ठीक है चलिए अधिन से चुपो लुप लोगों हम कुझा आवल से निकल रही है के रावली को दिल्ली वाला कोई राजस्थान हर्याना में लूपई यू पी थोड़ा बहुत में राजस्थान हरयाना दिल्ली उत्तरप्रदेश कुई भी हो कोई देख राजशान चैणने से चनिने लेकिन अगर को यहीं से भी है तो वह जानता है कि यहीं पर पढ़ जाती है क्योंकि भारत का अगर आप नक्षा जा रहा है कीरल जा रहा है तो वो कैसे जाएगा वो ऐसे जाएगा सीधी बात है ठीक है वो ऐसे थोड़े ना जाएगा कि इधर चला मैं इधर चला इधर जाके मैं इधर ऐसे थोड़े ना जाएगा कोई सीधा सीधा जाएगा ठीक है अरावली तो नहीं पड़ेगी तो अब याद रखेगा चाहिस गडिया सबस्ट पानी से आप नीचे देखते हैं भारत का एक हिस्सा अब क्वारत का ना थैक ना याद रूखेगा aff rock फtarाफ ना हमकिन पैडिया थैक है इनुद्छ क्वम खासे ना पूरिबन रखेलिडास लोगों को काफी ज्याद को मिलती है ठीक है याद रखेगा और देखो कितना खूबसूरत तो लग राए किसी को घूमना है मेरे साथ चलना है घूमने आपर कोई भी छाथ घूमने चलेगा मेरे साथ में बताओ किसीका घूमने का क 15 फिलने और या नीचे कु Ching हम भारत के लोग वास्ताम में कहां के उल्टे खड़े हुए हैं बताओ फटाफट से बताओ कौन से देश के उल्टे खड़े हुए हम लोग है कि मलब हम लोग कौन से देश के इल्टे खड़े हुए है है ना आग मेरी जोहरा जभी वर्ल्ड पतो गईْ है ना आयेगा वुल्ड कप ठीक है वो भी करना है वह इस देखना पढ़ाई भी करनी जारी रखने य किना पढ़ाई नहीं भूल्नी stretching interessant डृब तो अगर आप ध्यान से देखो तो अगर आप यहां से खोदना सुरू करते हो यह देखो यह भाई सब छेद कर रहे हैं सर भी डाल दिया है नोंने मैं और धक्का दे देता हूं उनको है ना अगर आप यहां से खोदना शुरू करते हो, खोदते, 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 जब आप निकलोगे ना प्रत्वी के दूसरी ओर, तो आप यहां निकलोगे, खेर गलती मत सोचना, कि हम निकल भी पाएंगे कभी, क्योंकि आप सब को पता है कि जैसे जैसे हम प्रत्वी के नीचे तो 30,000 degree Celsius तक का temperature बढ़ जाता है, प्रत्वी तीन भागों में बटी हुई है, ठीक है, समझा देता हूँ, मान के चली यह प्रत्वी है, तो यह आप लोग क्रस्ट देखते हैं प्रत्वी का, इसके नीचे दोस्तों, आपको mental दिखेगी, और इसके भी अंदर आपको core दिख गए, तापमान बढ़ते, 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 30,000 degree Celsius महुच जाएगा, और जब आप इसे खोद कर वापस आएंगे, तो यहाँ पर, आज तक प्रत्वी के अंदर छेद नहीं हो पाया है, और possible नहीं है, ठीक है, याद रखेगा, चली आगे बढ़ी है, आगे बढ़ते है मैं चलूँगा गुरू जी की तरफ से टिकेट रहेगा, शाकीब मेरा वादा है दोस्त, तू पेपर पास करके है, शाकीब तू सीटेट का पेपर पास करके है भाई, है ना, मैं तेरे को एक ट्रेन की टिकेट पश्मी घाट तक ही मैं करा के दोगा, बता, बस तू पेपर करके है, वादा करके मैं पेपर पास करके हूँ और आज मैं सब के सामने कह रहा हूँ, अगला कुश्य घर मजबूत बास के खंबो से बनते हैं, घर का अंदरूनी भाग लखिडी का बना होता है, घरों के बारे में दिया गया है, घर तीन से पांच मीटर के उचाए पर बन लिखा हो, न मीटर लिखा हो, माफ कीज़ेगा, मीटर लिखा हो, तीन से चार मीटर, या फिर दस से बारा फीट लिखा हो, भारी वर्षा लिखा हो, बस तीन चीज़ों देखो, है या नहीं किसी भी बड़े कोश्यन में और आंसर असम लगा दो, आंसर क्या लगा दो, तो तो भीया एक बार कोश्चन से याद रखो कि भीया बास के बने घर असम में पाए जाते हैं, मिट्टी के बने घर राजस्थान में पाए जाते हैं, एगलू घर हमारे बर्फ वाले अलाकों में पाए जाते हैं, चंगप्पा जंजाती रैबो नाम के घर ले लद्दाक में बन कुड़क भाशा में तवरांग का मतलब क्या है आंसर करिए इस वन कुड़क भाशा सूर्यवणी वाला पाठ नहीं पढ़ा तो पक्का पढ़ना चाहिए इस बार पक्का पास करेंगा इस बार गुरुजी तुम्हारे साथ है मैंने पिछली बार पढ़ा ही नहीं था मुझे चलो आसान आसान आ रहा है तो पिछली बार मुझे भी चैलेंजिंग नहीं लगा तो मेरे प्यारे लाड़ने मित्रों मैं सब छात्रों को पेपर पास करने वाला हूं तुम सब लोग सीटेट पास करने वाले हो जितने भी छात्र अब से मुझ से जुड़ चुके हैं रोज सिजन को सिण लेकर जाने चाहिए Photos लिए ज़ना चाहिए बताओ परवत्रों ही के दौरा कौन से चीज सबसे ज़्यादा ज़रूरी है ऑज सबट से ज़्यादा जरूरी होती है विवां के लिए मूबाईल को कि ऑफ ब प्रवत्रों करने गया a जैडी haya भी एक विशेश्ष प्रकार की चाय केहवा जिसे हम लोग बोलते मूं एक் वोड़ है इतना ही रखते हैं दोस्तो कल फिर मिलिएगा दुपायरे //्ट बजए मैं नौट्स डालने वाला हूं जरूर जुट जाए इट उन्ली ए टेली ग्राम चैनल में कल हंडर्ड लोग जोड़े थे आज मैं चाहूंगा कम से कम टू हंडर्ड साथी मेरे साथ जोड़ें उस वाले टेलेगराम चैनल में जैहिंद फिर मुलाकात होगी कल दुपहर डेड़ बजे डेड़ बजे डेड़ बजे धन्यवाद और हां सेशन कैसा लगा किरपेगर क कमेंट जरू कीजिएगा सेशन के एंड में थैंक यू सो मच कमेंट सेक्शन में कमेंट करने जरूर आईएगा थैंक यू अब्रीवन झाल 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 झाल